दोस्तों, इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट आपसे बात करूंगा ITR refund के लिए। जी हाँ दोस्तों, ITR से जुड़ा जो अपडेट फाइनेंस मिनिस्ट्री का है, ITR फाइल किए हुए हमको बहुत ही समय हो गया और हम वेट कर रहे हैं अपने refund की। कुछ व्यक्ति का refund तो इंस्टेंट ही आ जाता है, यानी कि फाइव से टेन डेज के अंदर अंदर आ जाता है, और कुछ व्यक्तियों का refund एक मंथ से ज़्यादा से पेंडिंग है और सभी लोग वेट कर रहे हैं कि refund कब आएगा। तो इसमें फाइनेंस मिनिस्ट्री का कहना है कि लास्ट टेन ईयर में जो ITR processing का टाइम है उसमें चेंज हुआ है। अब ये जो टाइम है वो टेन डेज हो गया, यानी कि दस दिन में टैक्स पेयर को उसका refund मिल जाता है, उनकी ITR प्रोसेस हो जाती है। और साथ में आपको ये भी जानना है कि कौन सी ITR दस दिन में processing होती है और जो ITR दस दिन में प्रोसेस नहीं हो पाती, तो सबसे पहले जो ITR वन है वो दस दिन में प्रोसेस हो जाती है it's compare to other ITR। लेकिन दोस्तों ITR वन में भी ये चेक किया जाता है कि कोई मिसमैच तो नहीं है, क्योंकि ये कई ITR ऑटो पॉपुलेट होती है। अगर कोई मिसमैच नहीं है तो दस दिन में प्रोसेस हो जाती है। ऑटो फील्ड जो ITR आती है उसमें मैच किया जाता है कि क्या ITR AIS और TIS से मैच है या कोई मिसमैच है। सब कुछ कंसिडर करके ITR को प्रोसेस किया जाता है। और इसमें refund को लेकर ये बताया गया है कि जो ITR टू और ITR थ्री का है प्रोसेस का टाइम वो थोड़ा लंबा रहता है, उनका प्रोसेस का टाइम थोड़ा अधिक रहता है। अब ये फाइनेंस मिनिस्ट्री का कहना है कि ITR process time reduce हो चुका है। अब सभी को यही है कि आए हमारे टेन डेज हो चुके हैं प्रोसेस में, तो अभी तक हमारा refund क्यों नहीं आया। तो दोस्तों जो refund है वो डिपेंड करेगा आपकी ITR पर। ITR को फाइल करने के बाद आप ये ज़रूर चेक कर लें कि आपके ITR ई वेरीफाई हुई है या नहीं हुई है, कहीं आपके पास डिफेक्टिव ITR का नोटिस तो नहीं आया। इन्हीं कारणों की वजह से हो सकता है कि आपका refund अटका हुआ हो।